दिल में है धड़कन, धड़कन में प्यार, जीवन में पाओ, तुम खुशियां हजार नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त, आपकी लाइफ कोच रंजिना महेश्वरी आज हम एक ऐसे विशेश टॉपिक पर बात करेंगे, जो आप सभी पत्नियों के लिए बहुत कारगर साबित होने वाला है आज का हमारा विशे रहेगा, How to impress your husband मैं आपको ऐसे साथ सीक्रेट बताने जा रही हूँ, जिनसे आप अपने पती को बहुत अच्छे से इंप्रेस कर सकती है जब भी आप उनके सामने आए, मुस्कुराते हुए सामने आए आप मुझे एक बात बताएं, क्या कभी कोई मुस्कुराता हुए चेहरा लेकर आपके सामने आए तो आप उससे गुस्सा करेंगे, नहीं करेंगे आप अपनी परेशानियों को भूल जाएंगे तो ठीक वैसे ही, जब भी आप अपने पती के सामने आएं हमेशा मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आएं इससे वो अपनी सभी परेशानियों को भूल जाएंगे और उनका गुस्सा दूर हो जाएगा दिल में है धड़कन, धड़कन में प्यार जीवन में पाओ, तुम खुशियां हजार जब भी वो घर से बाहर जाएं या घर पर आएं तो हमेशा ध्यान रखें कि आप उनके लिए अवेलेबल रहें जब वो अपने ओफिस के लिए तयार हो रहे हैं तो उनकी जरुवत की सभी चीज़े कोशिश ये करें कि सारा काम छोड़ दें और उनकी जरुवत की सभी चीज़ें आप अपने हाथों से दें इससे ये होगा कि उनको आपकी मौजूदगी का सारा दिन एहसास रहेगा और आपका मुस्कुराता हुआ चेरा हमेशा उनके जहन में रहेगा और आपकी कमी को महसूस कराएगा और हाँ उनकी पसंद ना पसंद का हमेशा ध्यान रखें जैसे मान लिजे आपको कोई कलर बहुत पसंद है लेकिन आपके हजबन को नहीं पसंद है तो आप वो कलर उनके साथ में जादे समय ना पहने आप हमेशा ध्यान रखें जब भी उनके साथ जा रही हैं वैसे तयार हो जैसा वो चाहते हैं वही कलर पहने जो उनको पसंद है क्योंकि जब आप उनके पसंद के हिसाब से तयार होंगी उनके पसंद का कलर पहने होंगी तो उनकी नजर कहीं जाएगी नहीं वो हमेशा आपको ही देखेंगे आपकी खुबसूर्ती को निहारते रहेंगे मैं यहाँ पर ये नहीं कहना चाह रही कि आप अपनी पसंद को बिल्कुल त्याग दें आप अपनी पसंद से त्यार ना हो अपनी पसंद के कपड़े ना पहने पहनिए लेकिन तब पहनिए जब आप अकेले कहीं जा रही है अपनी फ्रेंड के साथ कहीं जा रही है या घर पर अकेले हो आप तब अपने हिसाब से त्यार हो सकती है अपनी पसंद के कलर पहन सकती है आपने कहावत सुनी होगी पती के दिल का रास्ता पेट से होकर जाता है तो उनकी पसंद के नापसंद के खाने का हमेशा ध्यान रखें वो खाना बनाए हमेशा जो उनको पसंद हो वही डिश बनाए जो वो पसंद करती है लेकिन खाना बनाने के साथ साथ उसकी प्रेजेंटेशन बहुत माइने रखती है कई बार होता है खाना टेस्टी तो होता है बट उसकी प्रिजन्टेशन ऐसी होती है दिल ही नहीं करता हमेशा प्रिजन्टेशन इस तरह की हो कि लगे वाव क्या खाना है सबसे important बात हमेशा इस बात का ध्यान रखें कभी भी उनके घर वालों की बुराईयां उनके सामने ना करें क्योंकि इस से पती आप से नाराज हो जाएंगे और वो पसंद ही नहीं करेंगे कि आप उनके सामने उनके घर वालों की बुराईयां करें अक्सर लेडिस की आदत होती है जैसे ही आप दोनों जन साथ बैठे आप शुरू हो गई आज मम्मी जी ने मुझसे ये कह दिया आज मम्मी ने ऐसे कहा आज मम्मी ने वैसे कहा आज दीडी ने ये कह दिया आज भीया ने ये कह दिया तो आपको हमेशा ध्यान रखना है उनके सामने उनके घर वालों की बुराईया नहीं करनी है इससे आप दोनों के मन में मन मुटाव बढ़ेंगे तक्राव होंगे तो ये सिब बचें न है ऐसा कुछ भी जो तुझ से छुपाऊं जीवन का हर सुख दुख तुझको ही बताऊं और हाँ सबसे मूल मंत्र वो ये है कभी भी अपने प्यार का इजहार करने में शर्माए नहीं अच्छा आप मुझे ये बताएं आप लास्ट टाइम कब त्यार हुई थी कहीं बाहर जाने के समय या किसी पार्टी में जा रही है आउटिंग पे जा रही है तब तो आप त्यार होते ही हैं लेकिन आप हमेशा सजी, समरी, साफ, सुथरी अपने पती के सामने आएं तो वो आपको देखकर खुशी महसूस करेंगे अक्सर क्या होता है कि हम जब शाम को पती घर बापस आते हैं सारा दिन जो हम घर में कपड़े पैने होते हैं वही कपड़े पैने, बिखरे बाल, एवही उनके सामने आ जाते हैं तो क्या वो आपकी तरफ देखके खुश हो पाएंगे? नहीं होंगे तो हमेशा मुस्कुराहट के साथ साथ सुत्रे रहें अपने बालों को अच्छे से समारें सुन्दर तरीके से उनके सामने आएं वो भी खुशी महसूस कर पाएंगे प्यार की दो बातें कर पाएंगे तो अंत में मैं आज से यही कहना चाओंगी आपके और आपके पती के बीच में हमेशा प्यार और विश्वास को कायम रखे विश्वास बनाए रखे प्यार को मजबूत रखे इसी शुब कामना के साथ हैपी मेरिड लाइफ अगर आप बहतर वेवाहिक जीवन से जुड़े अगली वीडियो में बात करेंगे बच्चों के बहतर भाविशे के बारे में उनके भाविशे को बहतर कैसे बनाए मितास लाइफस्टाइल इंदियास लार्जेस्ट मैनिफेक्ट्टर और एक्स्पोर्टर और वर्ल क्लास हाईजिनिक टेलेस्टील, मौदिलर किछिन, बास्ट्रूम वाणिटी, वाट्रॉब्स, और स्टील इंटरियर